आप सभी लोगों को मालूम होगा कि जापान का शहर है टोक्यो, और आप देखेंगे map में देख लीजिए आप लोग, तो यहाँ आपके ओलंपिक गेम आयोजित किए जा रहे हैं। ये है आपका जापान, और यहाँ से अगर आप लोग भारत को भी देख लें तो ये आपको भारत देखने को मिलेगा। तो आपके ओलंपिक खेलों में आप देखेंगे खेलों में कि भारत का प्रदर्शन कुछ खास नहीं है। आप सभी जान रहे हैं कि हम लोग नीचे से टॉप कर रहे हैं, और आप देखेंगे ऊपर से बात कर लें अगर हम लोग टॉप की तो चाइना, अमेरिका और आप देखेंगे जापान देखने को मिलेगा। और आप में से कई लोगों का कहना भी था, ये कई बार क्वेश्चंस भी पूछते रहते हैं कि आखिर इसकी वजह क्या है। देखिए, इसकी वजह दो चार पॉइंट आप लोग याद रख लीजिएगा। अगर आपसे कहीं क्वेश्चन इस तरह का पूछा जाए या कहीं आप लोगों को इस तरह का तर्क देना पड़ जाए। एक तो सबसे पहले आप लोग बजट देख लिया करिएगा अपना, एक आप लोग आधारभूत जो ज़रूरतें होती हैं उनको देख लिया करिएगा, एक आप लोग उनके प्रशिक्षण सुविधाओं को भी देख लेना। आप सभी जानते हैं कि हमारे बजट में पिछली बार का आप लोगों ने बजट पढ़ा होगा, उसमें खेल बजट में कटौती की गई थी। और आप सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ सुविधाएँ किस तरह से खिलाड़ियों को दी जाती हैं। आपने देखा है कि जो हमारी पुरुष हॉकी टीम थी या महिला हॉकी टीम थी, ये आर्थिक रूप से बहुत कमजोर थी, यानी कि पैसे की तरह से एक तरह से आप कह सकते हैं कि जूझ रही थी। उस समय इनकी मदद के लिए कौन आया? नवीन पटनायक, जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। आप सभी जानिए कि खिलाड़ियों की जो आवश्यकता है उनकी हम लोग उन्हें उपलब्ध ही नहीं करवा पाते हैं। ये अलग बात होती है कि कोई मेडल जीतने के बाद सभी उसका श्रेय लेने लग जाते हैं, सभी ट्वीट करने लग जाते हैं, आप देखते हैं कि इनाम देने लग जाते हैं। तो मुझे लगता है कि ये पहले अगर सुविधाएँ इन लोगों को उपलब्ध करवा दी जाएं तो हम लोग भी चाइना को टक्कर दे रहे होंगे, हम लोग भी जापान को टाइप टक्कर दे रहे होंगे या अमेरिका को टक्कर दे रहे होंगे। हमें बजट बढ़ाना होगा उसका, समझ रहे हैं आपको। और आज मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, कहीं आर्टिकल मीराबाई चानू के बारे में पढ़ रहा था। उन्होंने कई ट्रक ड्राइवरों को सम्मानित किया है। क्यों किया हुआ है? इसलिए किया हुआ है कि वो जब प्रशिक्षण के लिए जाती थी तो वहां तक ट्रक ड्राइवर उन्हें लिफ्ट देते थे। तो आप समझ सकते हैं कि उनकी क्या स्थिति, आर्थिक स्थिति और क्या स्थिति होगी कि अपना कोई निजी उनके पास इस तरह का कोई वाहन नहीं था कि वो वहां तक अपने प्रशिक्षण संस्थान जो भी रहा हुआ वहां तक पहुंच सकें।
खैर छोड़िए, आप देखिए कि और हमारे यहाँ दूसरे किसी भी मामले को ले लीजिए आप लोग, अच्छा खासा पैसा खर्च किया जाता है। क्रिकेट को आप लोग देख लीजिए, करोड़ों बहाए जाते हैं। और दूसरी तरफ आप देखिए, और ये देखेंगे आप लोग अगर इनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे तो ये सभी खिलाड़ी आप देखेंगे बहुत ही निम्न स्तरीय परिवार से आते हैं, जिनके घर में आप देख सकते हैं कि कोई, आप सोचिए कि कोई बड़ा भारी भरकम कोई इनके पास पैसा नहीं रहता है। समझ रहे हैं आप लोग, कोई किसान है, कोई मजदूर है, कोई कहीं किसी दूसरे के यहाँ काम कर रहा है, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रहती है। और आप देखिए कि किसान का बेटा कितने किरदार निभाता है। किसान का बेटा ही खेती करता है जो हम लोग आप लोग बैठ के खाते हैं। किसान का ही बेटा आप देखेंगे बॉर्डर पर खड़ा हुआ है, सैनिक। और किसान का बेटा ही इस तरह के परिवारों से ही आप देखेंगे मेडल जीत कर भी ला रहे हैं। तो ये आप समझ सकते हैं, आप लोग देखते रहिए। तो आप देखेंगे ये है नीरज चोपड़ा, इन्होंने आप देखेंगे भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीता है ओलंपिक खेलों में, ठीक है। और आपको बता दूं, व्यक्तिगत स्पर्धा में एक गोल्ड मेडल जीतने वाले दूसरे पर्सन है। इससे पहले आपने देखा होगा कि सन 2008 में जो आपके बीजिंग में ओलंपिक हुए थे, उसमें अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल जीता हुआ था। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में भी कई बार पूछ लेता है, तो इन्हें भी आप लोग याद रखा करिएगा। स्क्रीन पर आप लोग पिक्चर देख रहे होंगे इनकी, देख लीजिए, यही है आपके नीरज चोपड़ा। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि नीरज चोपड़ा इनका नाम है और इनका जन्म होता है 24 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को, पानीपत हरियाणा में इनका जन्म होता है। और आप देखेंगे अधिकतर खिलाड़ी आपके हरियाणा से ही निकल के आ रहे हैं, तो ये भी देख सकते हैं। इनकी माता की बात करें तो सरोज देवी और पिता का नाम सतीश कुमार। और इन्होंने शिक्षा में बीए स्नातक की हुई है, यानी कि आप देखते हैं ना कि आप लोग ट्वेल्थ के बाद बीएससी करता है, कोई बीकॉम करता है, कोई बी बीए करता है, तो बीए किया हुआ है। और डीएवी कॉलेज चंडीगढ़ कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से इन्होंने बीए किया हुआ है। और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय एथलीट हैं javelin throw में, यानी कि भाला फेंक, और सेना में सूबेदार भी हैं, यानी कि नीरज चोपड़ा सैनिक भी हैं एक, ठीक है। इनके अगर हम लोग कोच की बात करें तो आप देखेंगे गैर, गैरी कैल्वर्ट इनके कोच हैं। और शौक की बात करें तो आप लोग भी देखते हैं कि आजकल भी शौक ही रहता है फेसबुक चलाना, व्हाट्सएप चलाना, तो इसी तरह यात्रा करना और संगीत सुनना इनकी अभिरुचि या शौक है।
आप देखेंगे इतना अच्छा काम करेंगे, उपलब्धियां हासिल करेंगे तो आप देखेंगे इन्हें पुरस्कार भी दिया जाएगा। अर्जुन पुरस्कार 2018 में इन्हें दिया गया था। एक बात आजकल आप देखते होंगे कि उल्टी हो चुकी है। छोटे में आप लोग खेलने जाते होंगे तो आपके पिताजी कहते होंगे कि खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब और पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। आज इसे उल्टा कर दीजिए आप लोग। आज देखिए आप लोग की जो पढ़ रहा है उसकी क्या स्थिति है और जो खेल रहा है उसकी क्या स्थिति है। तो मुझे लगता है कि आपको ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि शुरू से होता है पारिवारिक से, मतलब जब से जन्म से आप अगर उसे के मन में इस तरह की भावनाएं रखेंगे तो अलग बात हो जाती है। खैर छोड़िए, इस पर बात हम लोग नहीं करेंगे। अगर हम लोग नीरज चोपड़ा की रिकॉर्ड की बात करें, और रिकॉर्ड ही मायने रखते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर इनके रिकॉर्ड, इनकी उपलब्धियां ना रही होती तो हम लोग इनके बारे में नहीं पढ़ रहे होते। आप सभी को मालूम है कि हमारे देश में 130-35 करोड़ जनसंख्या होने जा रही है। हम कितने लोगों के बारे में पढ़ते हैं? उन्हीं लोगों के बारे में जो कुछ कर रहे हैं, जो करके गए हुए हैं यहाँ। तो आप देखेंगे 2012 में जो आपके लखनऊ में अंडर 16 नेशनल जूनियर चैंपियनशिप हुई थी, इसमें नीरज चोपड़ा ने भाग लिया था और आप देखेंगे अड़सठ दशमलव छियालीस मीटर भाला फेंका था और इसमें गोल्ड मेडल हासिल किया था। तो यहाँ से इन्होंने गोल्ड मेडल शुरू कर दिया। और आप देखेंगे नेशनल, नेशनल यूथ चैंपियनशिप में भी इन्होंने भाग लिया था और 2013 की बात है, इसमें इन्होंने दूसरा स्थान हासिल किया था। और उसके बाद आप देखेंगे उन्होंने I A A F world youth championship में भी पोजीशन बनाई थी, तो इस प्रतियोगिता में भी भाग लिया था। फिर आप देखेंगे नीरज चोपड़ा ने इंटर यूनिवर्सिटी चैंपियनशिप में भाग लिया था और इसमें इक्यासी दशमलव जीरो चार मीटर थ्रो फेंककर एक एज ग्रुप का रिकॉर्ड अपने नाम किया था और यह प्रतियोगिता साल 2015 में आयोजित की गई थी। फिर आप देखेंगे 2016 में जूनियर विश्व चैंपियनशिप होती है, इसमें भी आपके नीरज चोपड़ा भाग लेते हैं और छियासी दशमलव अड़तालीस मीटर भाला फेंकते हैं और एक रिकॉर्ड स्थापित करते हैं और गोल्ड मेडल अपने नाम करते हैं। फिर साल 2016 में ही आप देखेंगे दक्षिण एशियाई खेलों में भी इन्होंने भाग लिया था और पहले राउंड में ही इन्होंने बयासी दशमलव तेईस मीटर की थ्रो फेंककर गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं। फिर आप देखेंगे साल 2018 में गोल्ड कोस्ट में जो कॉमनवेल्थ यानी कि गोल्ड, इसमें आप देखेंगे 18 की बात है, कौन सा बटन दब रहा है, नीचे पहुंच जा रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि गोल्ड कोस्ट में आयोजित हुए कॉमनवेल्थ खेल में भी इन्होंने नीरज चोपड़ा ने भाग लिया था और छियासी दशमलव सैंतालीस मीटर भाला फेंका था। इसमें भी इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। फिर आप देखेंगे 2018 में ही नीरज चोपड़ा ने जकार्ता में हुए Asian games में भी भाग लिया था। इसमें अट्ठासी दशमलव जीरो छः मीटर भाला फेंका था और इसमें भी उन्होंने गोल्ड मेडल जीतकर हमारे देश का नाम किया था। उसके बाद आप देखेंगे नीरज चोपड़ा Asian games में भी गोल्ड मेडल ले चुके हैं और गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाले पहले इंडियन जेवलिन थ्रो थ्रोअर थे, यानी कि भाला फेंकने में। इसके अलावा आप देखेंगे एक ही साल में Asian games और कॉमनवेल्थ गेम्स में भी गोल्ड मेडल हासिल करने वाले नीरज चोपड़ा दूसरे खिलाड़ी थे, तो काफ़ी गोल्ड मिले। इसके पहले आप देखेंगे साल उन्नीस सौ अंठावन में मिल्खा सिंह द्वारा यह रिकॉर्ड बनाया गया था और उसके बाद आप देखेंगे नीरज चोपड़ा ने। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी और सबसे ज़्यादा इन्हें प्रसिद्धि मिली है टोक्यो ओलंपिक से, जो आपके जापान के शहर टोक्यो में हुए हैं। आप सभी को मालूम है कि ये 2020 में होने चाहिए थे, लेकिन कोरोना महामारी की वजह से ये 2021 में आयोजित किए जा रहे हैं और हर चार साल में होते हैं, आप देखते हैं। इससे पहले आपने देखा होगा 2016 में हुए थे। तो टोक्यो ओलंपिक में नीरज ने अपने दूसरे प्रयास में सतासी दशमलव अंठावन मीटर की दूरी के साथ पहला स्थान हासिल किया है, यानी कि गोल्ड यानी कि स्वर्ण पदक इन्हें मिला है। और आप देखेंगे छियासी दशमलव सड़सठ मीटर के साथ चेक गणराज्य की याकूब वाल्देज दूसरे स्थान पर रहे हैं, यानी कि इन्हें सिल्वर मिला हुआ है। और जबकि उनके ही देश के विट्टिस्लाव वेस्ली, ये वेस्ली आप देखेंगे पचासी दशमलव चौवालीस मीटर के साथ इन्होंने कांस्य यानी कि ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है। और आप सभी को मालूम होगा कि जो पहले नंबर पर रहता है उसे गोल्ड, दूसरे वाले को सिल्वर, तीसरे वाले को तीसरे वाले को क्या मिलता है, ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य पदक मिलता है। तो यही कहानी है आपके नीरज चोपड़ा की। किसकी? नीरज की। तो नीरज चोपड़ा के बारे में यही पॉइंट आप लोग याद रखिए, हो सकता है कि आपकी परीक्षा में पूछ ले, क्योंकि पूछ सकता है गोल्ड मिला हुआ है इसलिए। और आप देख रहे हैं कि देश भर में बधाइयाँ भी दी जा रही हैं। आप लोगों ने, आप लोग क्या सोचते हैं इस पर, आप लोग भी अपनी राय दीजिएगा कि आखिर मतलब हमारे पिछड़ने के कारण कौन-कौन से हैं। क्योंकि आप देखिए चाइना की हमसे ज़्यादा जनसंख्या है, जनसंख्या मुझे लगता है ज़्यादा होना पिछड़ने का कारण नहीं हो सकता है। अगर ऐसा हो तो आप देखते चाइना की हमसे ज़्यादा है, यानी कि हम दूसरे नंबर पर आते हैं, चाइना पहले नंबर पर आता है, तो उसे पिछड़ना चाहिए था। लेकिन आपने देखा है कि वो तो टॉप पर पहुंचा है, पहले नंबर पर है। तो कुछ तो कारण होंगे इसके, आपके मन में भी कुछ हो इसके कारण तो आप लोग बताइएगा, नीचे लिखिए, ठीक है।